Unlock your success with Learn and Grow Better channel. Hello my dear students, how are you all? Welcome back to our channel. Kindly show your love, please like, share and subscribe the channel. So as you already know, अब हमने chapter 2 already start कर दिया है। Chapter 2 यानी कि acid bases and salts science class 10th का ये टॉपिक है। बेसिकली इसमें हमने काफ़ी सारे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर डिस्कस किए। बिल्कुल इसी तरीके से हमारे जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर है वो हम अपनी वीडियो के थ्रू कवर आउट करेंगे, ताकि चैप्टर की मेन अंडरस्टैंडिंग भी आपको समझ में आएगी, चैप्टर में क्या समझाया गया है वो धीरे-धीरे आपका क्लियर होगा और क्वेश्चंस को कैसे अप्लाई करना है, क्या कॉन्सेप्ट है, ये भी आपका क्लियर होगा। So are you ready to go? Let's get started.
Number 20 is how is the concentration of hydronium ion affected when a solution of an acid is diluted? तो कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोनियम आयन के बारे में बात हो रही है। हाइड्रोनियम आयन्स क्या होते हैं? यस, एसिडिक सब्सटेंस में H plus ion या जिसे हम हाइड्रोनियम आयन कहते हैं, जिसे हम लिखते हैं एच थ्री ओ प्लस, इसे हम कहते हैं हाइड्रोनियम आयंस। तो एसिडिक सब्सटेंस में H plus और हाइड्रोनियम आयंस की कंसंट्रेशन ज़्यादा होने की वजह से उस सब्सटेंस को हम एसिडिक कहते हैं। तो आपको क्वेश्चन में बोला है कि अगर हम Acid को डाइल्यूट कर दें, अब डाइल्यूट Acid, कंसनट्रेटेड Acid क्या होते हैं? जब Acid में वाटर ज़्यादा मिला दें और Acid का अमाउंट कम रहे तो ऐसे सॉल्यूशन को हम डाइल्यूट Acid बोलेंगे, यानी कि Acid कम वाटर ज़्यादा। जब Acid ज़्यादा और वाटर कम होता है तब हम कंसनट्रेटेड Acid बोलते हैं। तो अभी आपको कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोनियम आयन के बारे में बात की गई है जब Acid को डाइल्यूट कर दिया जाए। अब किसी भी Acid में H plus ion या हाइड्रोनियम आयन तो प्रेजेंट होगा ही होगा, तो अगर हम उस Acid में वाटर डाल देंगे तो क्या होगा, हाइड्रोनियम आयन और H plus ion का जो कंसंट्रेशन है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, क्योंकि Acid के अंदर वाटर मिक्स करने की वजह से Acid क्या हो गया, माइल्ड हो गया, डाइल्यूट हो गया, जिसकी वजह से H plus ion जो है वो धीरे धीरे न्यू एक तरह से क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, वो हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन डिक्रीज हो जाएगी। तो यही हमारा आंसर है। When given amount of an acid is added to water, there are fix number of hydronium ions और H plus ion per unit volume of the solution. On dilution the number of hydronium ion और H plus ion per unit volume decreases and the concentration of hydronium ion is basically decreases because acid become weak.
Thanks for watching. Please like, share and subscribe the channel. Learn and grow better.